सभी को नमस्कार। और आज बात करने वाले हैं एक शेडिंग के tutorial के बारे में। यहाँ सबसे पहले मैं आउटलाइंस को ड्रॉ कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से मैं आउटलाइंस को ड्रॉ कर रहा हूँ। कोई आउटलाइन पहले से ड्रॉ नहीं है इसमें, इसको हम अभी लाइव आपके सामने ही कर रहे हैं और जस्ट एक लाइन का सहारा लिया है जो कि इंक्लाइंड लाइन ड्रॉ की हुई है, वो आप देख सकते हो, और उसी को बेस मान करके हम पूरे फेस को ड्रॉ करने वाले हैं यहाँ पे। तो आप देखो जैसे मैं शुरू किया हूँ तो अभी मैं जो पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ ये टू बी पेंसिल है मान लो, और इसी से एक रफ़ आइडिया ले रहा हूँ। एक रफ़ आइडिया, ये बहुत ज़रूरी है। जब भी आप इस तरीके का पोर्ट्रेट ड्रॉ करो जिसमें आपके पास कोई भी आउटलाइंस वगैरह ड्रॉन नहीं है या आप कोई टेक्निक की मदद नहीं ले रहे हो, जस्ट ऑब्जर्वेशन यूज़ कर रहे हो, तो आप बहुत हल्का ड्रॉ करो शुरुआत में और पेंसिल को लाई डाउन सिचुएशन में रखो, जैसे मैंने रखा हुआ है अभी, लाई डाउन करके पोजीशन रखो ताकि आप पेंसिल के टिप को नहीं यूज़ करके पेंसिल के साइड्स को यूज़ करो और लेड के साइड्स को यूज़ करो, ताकि आप एक ग्रे वैल्यूज़ ऑप्ट कर पाओ पेपर पर, तब उसी की बेसिस पे आप आउटलाइंस को बेहतर ढंग से ड्रॉ कर पाओगे। तो यहाँ आप देखो जैसे मैं कर रहा हूँ इसी तरीके से आपको भी करना है अगर ऐसे रिजल्ट्स आपको चाहिए तो। एक आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है कि अभी जिनको शेडिंग सीखनी है, गहराई से सीखनी है, तो मेरी स्किल शेयर के लिए नई क्लास है जो कि शेडिंग पे ही बेस्ड है, mastering shading technique, तो वो आप ज्वाइन कर सकते हो और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। बहुत डिटेल में बताया है काफ़ी चीज़ें जो यहाँ पे हम देख रहे हैं, जैसे यहाँ पे देखो क्रॉस हैचिंग मैं कर रहा हूँ, तो क्रॉस हैचिंग में क्या क्या ध्यान चीज़ें रखी जाती हैं उन चीज़ों के बारे में बात की है। और डायगोनल हैचेस हैं, वर्टिकल हैचेस हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ कंटूरिंग हो गया या सर्कुलिज्म हो गया, इन सभी तरीक़ों की शेडिंग के बारे में बात करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक टाइप ऑफ शेडिंग ही ड्रॉ करके आप जैसे रियलिज्म ही खाली अगर आप ड्रॉ करते रहोगे तो एक जैसे पोर्ट्रेट ही आपके बनते रहेंगे। इस चीज़ को ध्यान में रखना, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा डिफरेंट टेक्निक को यूज़ करना बहुत ज़रूरी है ये स्टाइल को सीखने के लिए। अब देखो जैसे यहाँ पे एक डार्क लेवल की पेंसिल अब मैंने शुरू की है, जब मैं कंफर्म हो गया कि आउटलाइन सही है, मैं सही जा रहा हूँ, ज़्यादा चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है इसमें, तब मैंने एक डार्क लेवल की पेंसिल को यूज़ किया है। तो इस तरीके की drawing में हम हमेशा सेफ चलते हैं, मतलब हमें ज़्यादा चेंजेस ना करने पड़े, इसीलिए हम इस तरीके से लेयर बाय लेयर काम करना शुरू करते हैं और इस तरह से रिजल्ट तक पहुंचते हैं। तो अब आप इस वीडियो को एंजॉय करो, क्योंकि इसमें आप देखोगे, देख के समझने की कोशिश करो और बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा इसमें।
एक सर्टेन लेवल के बाद जब आप एक ग्रे वैल्यू को ऑप्ट कर लेते हो और आपको पता होता है लाइट एंड डार्क आपने अचीव कर लिया है, अब आप ब्रश से काम करना शुरू करो। और जब ब्रश से आप काम करना शुरू करोगे, मतलब ये एक मेकअप ब्रश है, तो आप देखोगे कि एक बहुत अच्छी सरफेस क्रिएट होने जाएगी धीरे धीरे पेपर के ऊपर। और उसके बाद फिर जैसे डार्कर जो डार्केस्ट एरिया है, जैसे हेयर वगैरह हो गया, तो यहाँ पे मैंने कुछ क्रिएटिव फ्रीडम भी ली है। जैसे मैंने मुकुट वगैरह पे फोकस ना करके मैंने इनको एक जटा जूट वाला मेकअप देने का कोशिश किया है, लुक देने की कोशिश किया है, तो मैंने उस तरीके से उसको चेंज किया है। और डार्क वैल्यूज़ को अब ऑप्ट कर रहा हूँ, धीरे धीरे वैल्यू को आगे बढ़ा रहा हूँ। तो आप देखोगे कितनी बेहतर होता चला जा रहा है ये, धीरे धीरे डार्कनेस आती जा रही है। और जब डार्कनेस अचीव होती है तभी लाइट का इफ़ेक्ट समझ में आता है। अब यहाँ पे देखोगे दोस्तों, तो यहाँ पे अब मैं कंटूर हैचिंग कह लो या इसे कर्व्ड हैचेस कह लो, देखो वो मैंने यहाँ पे किया है। कंटूर्स और कर्व्ड हैचेस करके हम इनके जो सूंड है गणेश जी की उसको हम ड्रॉ कर रहे हैं। और देखो कितना बेहतरीन ढंग से ये बनता चला जाएगा। जब आप एक टेक्निक को फॉलो करोगे तो आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा कि आपको अपनी वैल्यूज़ नहीं क्रिएट करनी पड़ेंगी, अपने आप वैल्यूज़ निकल निकल के आएंगी। तो I hope कि ये tutorial आपको पसंद आया होगा। मैं कुछ हाईलाइट्स क्रिएट कर रहा हूँ, ये बहुत छोटा सा tutorial था। I know कि आप लॉन्गर वीडियोस भी चाहते हो, मैं लॉन्गर वीडियोस भी डालूंगा इसका। अभी फ़िलहाल इतना ही। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और जो चीज़ मैंने आपको बताई है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है स्किल शेयर क्लास का, ज़रूर ज्वाइन करके देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Thank you so much. Please comment, love you all, please subscribe to channel. Bye. Ganpati Bappa Morya.